ओम श्री वेंकटेशाय नमः। मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूँ। आज मैं Malik Mohmmed Jayasi द्वारा रचित Padmavath के Simhal dweep Khand से संबंधित अंतिम पद की व्याख्या अब मैं करने जा रहा हूँ। इस पद में Malik Mohmmed Jayasi ने रत्नसेन के शिव मंदिर पहुंचने और शिव मंदिर के सौंदर्य एवं महानता का वर्णन कर रहा है। जिस प्रकार वर्णन किया है, सबसे पहले जायसी के शब्द में पद देखेंगे, पद के साथ साथ पद की व्याख्या भी देखेंगे। हीरामनि देइ बचा कहानी, चला जहाँ पद्मावत रानी, राजा चला सँवरि सो लता, परबत कहँ जो चला परबत का परबत चढ़ देखे राजा, ऊंच मंडप <clears throat> सोने सब साजा, अमृत सदाफर फरे अपूरी, औ तह लागि सँजीवनी मूरी, चौमुख मंडप चहु केवारा, बैठ देवता चहु दुवारा, भीतर मंडप चारि खंभ लागे, जिन्ह वै छुए पाप तिन्ह बागे, संख घंट गन बाजहि सोई, औ बहु होम जाप तह होई। महादेव का मंडप जग मानुस तह आओ, जस हींचा मन जेहि के, सो तैसे फल पाओ। अब कठिन शब्दार्थ देखेंगे। बच का बचा कहानी मतलब वचन और व्यवस्था। लता पद्मलता पद्मावती, पर्वता शुक शुक प्यार का नाम, पर्वत गढ़, अमृत अमृत, फर फल, का देखई क्या देखता है कि, सदा फर बारह मासा फलने वाले फल, अपूरी परिपूर्ण, जातरा यात्रा तीर्थ यात्रा, जगमानुस संसार भर के मनुष्य, हिंचा इच्छा, गन बाजही मंजीरे आदि कांस के बाजे। <clears throat> अब व्याख्या देखेंगे। हीरामनि देई बचा कहानी, चला जहाँ पद्मावत रानी, राजा चला सँवरि सो लता, परबत कहाँ जो चला परबता। <clears throat> हीरामन शुक राजा रत्नसेन को पद्मावती के मिलने की व्यवस्था बतलाकर और लौटने का वचन देकर वहाँ के लिए चल पड़ा जहाँ पद्मावती रानी रहती थी। का परबत चढ़ देखे राजा, ऊंच मंडप सोने सब साजा, अमृत सदा फर फरे अपूरी, औ तह लागी संजीवनी मूरी। जैसे हीरामन शुक सिंहल के लिए प्रस्थान किया, वैसे ही राजा रत्नसेन भी <clears throat> पद्मलता पद्मावती का स्मरण करते हुए उस पर्वत की ओर चल दिए जिस पर शिव मंदिर स्थित था। पर्वत पर चढ़कर राजा रत्नसेन देखता देखते हैं कि सारा ऊंचा मंदिर स्वर्ण से सजा हुआ है और संजीवनी बूटी भी लगी हुई है। चौमुख मंडप चहु केवारा, बैठ देवता चहु दुवारा, भीतर मंडप चारि कंब लागे, जिन्हें वै चुए पाप तिन्ह बागे, संक घंट गन बाजहि सोई, औ बहु होम जाप तह होई। उस मंदिर में चारों ओर किवाड़ लगे हुए हैं और चारों द्वार पर देवता बैठे हुए हैं। मंदिर में भीतर चार खंबे लगे हुए हैं। उनको जिन व्यक्तियों ने छू लिया उनके पाप दूर हो गए और उनको सौभाग्य प्राप्त हो गया। वह शंख घंटे और कांस्य वाद्य बज रहे हैं और वहाँ हवन और तप प्रचुरता से हो रहे हैं। महादेव कर मंडप जग मानस तह आओ, जस हीचा मन जेही के सो तैसे फल पाओ। देखिए, महादेव के उस मंदिर में संसार भर के मनुष्य दर्शन हेतु आते हैं। जिसके मन में जिस प्रकार की अभिलाषा होती है उसे वहाँ उसी प्रकार का फल प्राप्त होता है। इस पद की विशेषता है, देखेंगे चार कंब अर्थात धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष के प्रतीक है। क्योंकि भारतीय सनातन धर्म की विशेषता यह है कि यहाँ धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष कोई भी चीज़ मना नहीं है। मतलब धर्म मतलब सिर्फ रिलीजन नहीं है, हमारा कर्तव्य है। और इसी कर धर्म के मतलब जो ढंग से संविधान के अनुरूप काम करके उससे अर्थ कमाना भी जरूरी है। लेकिन इस ढंग से कानूनी के तौर पर जो धन काम किया और काम से अर्ध कम भी कमाया, उस कमाया हुआ अर्ध से काम मतलब इच्छाओं की पूर्ति कर सकते हैं। मतलब जो आमदनी है उसी से जो हो सकता है वो सारी इच्छाएं पूर्ति कर सकते हैं। और अगर जो इस प्रकार ढंग से गलत काम ना करते हैं तो मोक्ष अपने आप प्राप्त हो जाता है। ये भारतीय सनातन धर्म की विशेषता, कोई भी चीज़ मना नहीं करते हैं, लेकिन उसके लिए एक पद्धति है, कहीं अमर्यादित या गलत पद्धतियों में जाना मना है। अब देखिए, शिव मंदिर का यथार्थ चित्र अंकित हुआ है। शिव मंदिर में ऊंचे पर्वत स्थित है। शिव मंदिर कहाँ है? बहुत ऊंचे स्थान पे। उस चतुर्मुखी मंदिर के चार द्वार थे। प्रत्येक द्वार से प्रवेश करने पर शिव शिव जी के दर्शन होते थे। द्वारों में किवाड़ लगे थे। मंदिर के भीतर का गर्भगृह चार खंभों पर टिका हुआ था। वही मंदिर के चारों द्वारों पर पार्श्व के स्तंभों पर विभिन्न देवी देव मूर्तियां प्रतिष्ठित थी। देखिए, बचा का संस्कृत रूप वचन, संवर का स्मरण, हीचा का इच्छा है। जा, Malik Mohmmed Jayasi प्रत्येक स्थल पर आध्यात्मिक संकेत करते जाते हैं। इससे स्पष्ट है कि उक्त इस वर्णन में ईश्वर के ही स्थान का बोध करता है। अमृत फल, संजीवनी फल, संजीवनी मूरी, चार द्वार, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, प्रत्येक पर देवी देवताओं का निवास, संसार का सर्वश्रेष्ठ तीर्थ आदि इसलिए प्रयुक्त हुए हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्रीमन्नारायण, जय श्री राम।